आज हम लोग कुछ अहम सवालों का जवाब ढूंढेंगे और साथ ही कुछ भ्रम दूर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि लोगों के मन में काफ़ी सारा भ्रम रहता है। तो सबसे पहला भ्रम है, ज़्यादा मीठा खाने से आपको Diabetes होगी। दोस्तों, मीठा के साथ Diabetes का डायरेक्ट रिलेशन तो नहीं है, पर इनडायरेक्ट रिलेशन है। जैसे मीठा में ज़्यादा कैलोरी होती है, अगर आप ज़्यादा मीठा खाएंगे तो आपका वज़न बढ़ेगा और आपका वज़न बढ़ेगा तो आपको Diabetes होने का खतरा ज़्यादा रहेगी। ज़्यादा मीठा खाने से आपको Diabetes होगी ऐसा कोई बात नहीं है। अगर आपके शरीर में इंसुलिन हार्मोन का पैदावार अच्छे से होता है या तो आपका बॉडी इंसुलिन रेजिस्टेंस नहीं होता, चाहे आप जितना भी मीठा खा लें, आपका शरीर मीठा को हजम करने में सक्षम होता है। अगर आप कसरत कर लेते हो तो कैलोरी लॉस भी हो जाती है, इससे आप मोटा भी नहीं होंगे। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अगर एक बार आपको Diabetes हो जाए तो तब अगर आप मीठा खाएंगे तो आपका तुरंत ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो बढ़ जाएगा। दूसरा सवाल है, क्या ज़्यादा नमक खाने से आपको हाइपरटेंशन की बीमारी होगी? तो कुछ हद तक ये बात सत्य है, क्योंकि नमक हमारे शरीर से बहुत ज़्यादा पानी खींचते हैं। एक चीज़ अगर आप गौर करेंगे तो देखेंगे, अगर आप बहुत ज़्यादा जंक फूड, फास्ट फूड या तो प्रिजर्व फूड खाते हैं, उसमें नमक की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो उस खाना को खाने के बाद आपको बार-बार प्यास का एहसास होता है। तो नमक हमारे शरीर से पानी को खींचकर ब्लड वॉल्यूम बढ़ाने के कारण ब्लड प्रेशर हाई होता है। अगर आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी यानी हाइपरटेंशन की बीमारी अगर नहीं है तो आप नमक खा सकते हैं। वहीं अगर आपको हाइपरटेंशन की बीमारी पहले से होगी तब अगर आप नमक खाएंगे तो आपका ब्लड प्रेशर हाई होने का संभावना बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए अगर आप ब्लड प्रेशर यानी हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो आप नमक ना खाएं तो अच्छा है। तीसरा सवाल है, Diabetes में कौन सा फल आपको नहीं खाना चाहिए? दोस्तों, सिर्फ फल की बात नहीं बल्कि कोई भी फूड हो जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 50 के ऊपर जाता है, उस फल या फ्रूट को आपको Diabetes का मरीज को नहीं खिलाना चाहिए। तो जीआई यानी ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या है? उदाहरण के तौर पर मान लो चीनी यानी शुगर, जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 100 होता है। उसी तरह कुछ मीठा फल होता है जैसे कि लीची, चेरी और खजूर, ये सब का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 50, 60 से 70 तक होता है। तो ये सब फूड अगर आप खाएंगे तो इसमें शुगर की मात्रा ज़्यादा होने के कारण Diabetes का मरीज को खतरा रहता है, यानी ब्लड ग्लूकोज लेवल हाई होता है। तो 50 के नीचे जीआई इंडेक्स वाला कोई भी फूड आप खा सकते हैं।
चौथा सवाल है, क्या Diabetes कभी भी ठीक नहीं होता? दोस्तों, Diabetes हो या दूसरा कोई बीमारी, कोई भी बीमारी अगर लाइफ स्टाइल से जुड़ी क्रॉनिक बीमारी होती है तो लंबे समय तक इसका इलाज लेना पड़ता है, शायद उम्र भर इलाज लेना पड़े। तो Diabetes भी एक लाइफ स्टाइल क्रॉनिक बीमारी है, इसको आपको लाइफ टाइम मैनेज करना है, यानी कंट्रोल में रखना है। अगर आप खान पान अच्छे से करेंगे, फिजिकल एक्टिविटी थोड़ा करेंगे तो आप इसे आसानी से मैनेज कर पाएंगे। अगर आप लाइफ स्टाइल ठीक नहीं रखते हो, चाहे आप जितना भी दवाई ले लें, इंसुलिन ले लें, आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल में नहीं रहता। तो इसीलिए एक कंट्रोल करने यानी मैनेज करने वाली बीमारी है, पूरी तरह से क्योर नहीं होता। और अंत में पांचवा सवाल, Diabetes kyu hota hai और किसको होता है? तो Diabetes का भाग है। Diabetes तीन तरह का होता है, एक टाइप वन Diabetes, दूसरा है टाइप टू Diabetes और तीसरा है type three diabetes. Type one diabetes genetic disorder के कारण होता है, यानी ये एक ऑटो इम्यून डिजीज है। अगर आपके पुरखों में किसी को टाइप वन Diabetes रहता है तो आपको होने का खतरा भी बना रहता है। टाइप वन Diabetes होने पर आपके शरीर में इंसुलिन का पैदावार नहीं होता, जिसके कारण आपको बाहर से इंसुलिन लेने की ज़रूरत होती है, जो टाइप टू Diabetes के केस में नहीं होता। टाइप टू Diabetes एक लाइफस्टाइल से जुड़ी बीमारी है। आपके शरीर में शायद इंसुलिन पैदा हो, लेकिन बॉडी इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है, जिसके वजह से आपके शरीर में ग्लूकोज की जो मात्रा है वो अच्छे से हर एक कोशिकाओं पर पहुंच नहीं पाता। हर समय थकान महसूस होता है, आपका वजन कम होने लगता है। अगर आप टाइप टू Diabetes के केस में अच्छे से Diabetes को नहीं नियंत्रण में रखते हो तो आगे जाकर आपको भी इंसुलिन लेने की ज़रूरत हो सकती है। और तीसरा टाइप का जो Diabetes है, टाइप थ्री Diabetes, ये आपके पैनक्रियाटिक में किसी तरह का अगर दिक्कत हो, सर्जरी हो या कोई ट्यूमर या कैंसर हो, जिसके वजह से इंसुलिन रिलीज़ नहीं कर पाता, इसके कारण आपके शरीर में ग्लूकोज की जो मात्रा है वो तेज़ी से बढ़ जाती है। और ये बीमारी दूसरा दो Diabetes से ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि इसका लक्षण बहुत कम दिखाई देते हैं और जब दिखाई देते हैं और बहुत ज़्यादा देर हो जाता है और डॉक्टर के लिए इसका इलाज कराना भी बहुत मुश्किल है। इस किस्म के Diabetes में आपके पैनक्रियाटिक के कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर को इलाज करना पड़ता है, जो और भी डिफ़िकल्ट हो जाता है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा। ऐसे वीडियो के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। आज के लिए यहीं तक, धन्यवाद।